Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम लोग मटर की घुघरी बनाने वाले हैं। तो चलिए इसको स्टेप वाइज बनाते हैं। तो इसके लिए पहले क्या करेंगे, एक बॉल में हम लोग मटर को छील लेंगे और धुल के रख लेंगे। ये देख सकते हैं आप। तो ये इसको रख देंगे। उसके बाद ये देखिए सारे इंग्रेडिएंट को कट कर लिए हैं। पोटैटो एक, ओनियन टू और टोमेटो और दो हरी मिर्च। तो अब पैन गरम होने के लिए रख दिए थे, तो ये गरम हो चुका है। तो इसमें हम लोग तेल डालेंगे। तो ये देख सकते हैं मैं डाल दी। इसमें जीरा डालेंगे, फिर हरी मिर्च, उसके बाद जो पोटैटो थी उसको मैं डालूँगी। तो ये देख सकते हैं मैं डाल दी और इसको अच्छे से थोड़ा सा तेल के साथ क्या करेंगे कि मिक्स कर लेंगे। और मिक्स होने के बाद इसको थोड़ी देर के लिए फ्राई होने के लिए छोड़ देंगे। तो ये देखिए गाइस हमारा फ्राई हो रहा है। उसके बाद हम लोग प्याज डालेंगे इसमें। तो प्याज डाल दिए हैं, इसको भी हम लोग फ्राई होने देंगे और आलू के साथ अच्छे से इसको भी मिक्स कर लेंगे। तो ये देख सकते हैं हमारा मिक्स हो रहा है। ये देखिए थोड़ा रेडिश ब्राउन हो जाने पे इसमें टमाटर हम लोग डालेंगे। तो इसमें टमाटर डाल दी हूँ मैं। तो ये देखें इसको भी अच्छे से फ्राई होने के लिए छोड़ देंगे, थोड़ा इसको चला देंगे। तो ये देखिए मेरा फ्राई हो रहा है। उसके बाद मटर जो हमने छिल के रखी थी उसको भी इसमें डाल देंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स करके थोड़ा देर के लिए हम लोग फ्राई करेंगे। तो ये देखिए हमारा फ्राई हो रहा है। ये देख सकते हैं कितना खूबसूरत लग रहा है। मटर की घुघरी सभी पसंद करते हैं और बहुत ही अच्छी लगती है। तो इसे आप ज़रूर ही बनाएं अपने घर पे, सभी पसंद करते हैं। तो ये देखिए हमारा इसका कलर वगैरह भी बहुत ही अच्छा लग रहा है और इसको थोड़ा देर के लिए टू मिनट के लिए इसको ढक देंगे। ये देखिए तो इसको अब हम लोग हटाएंगे तो इसमें हल्दी डालेंगे। ये देखिए मैं डाल दी। उसके बाद नमक डालेंगे। ये देखिए मैं टू टेबल स्पून डाल दे रही हूँ। इससे क्या होता है, मटर मीठा होता है। उसके बाद आरियल मसाला डाल देंगे, उसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और उसको अच्छे से चलाएंगे। तो ये देख सकते हैं सारे मसालों के साथ मेरी मटर जो है वो उसको मैं मिक्स कर दे रही हूँ। मटर की घुघरी बन के हमारा थोड़ी देर में अब रेडी हो जाएगा। इसको टू मिनट के लिए और ढक देंगे। ये देख सकते हैं आप इसका कलर कितना प्यारा लग रहा है। मसालेदार मटर की घुघरी खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। आप इसे घर पे ज़रूर ही बना के ट्राई करें और जैसे मैं स्टेप वाइज मैं बताई हूँ वैसे ही आप फॉलो करें तो आपकी मटर की घुघरी जो है वो मसालेदार चटकदार बन के रेडी हो जाएगा। तो चलिए अब हम इसको एक बॉल में निकाल लेती हूँ। तो ये देख सकते हैं आप, मैं निकाल रही हूँ। वाह, बहुत ही टेस्टी लग रहा है देखने में भी और खाने में तो मत पूछिए कितना अच्छा लगता है। तो thanks for.